राजस्तान की सियासत में भलई इन दिनों सतही तोर पर मेवात से लेकर मारवार तक शांती दिखाई दे रही हो लेकिन अंदर खाने हलचले तेज हैं अगले साल विधान सबा चुनाव होने हैं महुआ से निर्दलिय विधायक और अशोग गहलोत समर्थिक विधायक ओम प्रकाश हुडला पर कॉंग्रेस नेता ने गंबीर आरोप लगाए हैं बिना नाम लिए ही कॉंग्रेस नेता अजीत सिंग ने कहा कि उन्होंने मुख्यमंत्री को इस नेता के बारे में पहले ही आगाह किया था लेकिन चुनाव जीतने के बाद अब वो करप्शन की दलदल में डूप चुका है यहां तक की बिना नाम लिए अजीत सिंग ने विदायक हुडला को कातिल तक कह डाला आप भी सुनिये के आखिर अजीत सिंग ने क्या कुछ कहा यह गरए मानिगे नहीं सब्सक्राइब प्रिसाजने की दिक अध् सब्सक्राइब ट poo माली करना मां लो democratिवार्ण से में अलारोी जर्मिंग के ऐसंती प्रिसाशाजन वर्णा की जड़कियों मुह जो आशितनल मोलो असुम्हे घरसही मिकलते ही वह घrealy प्रश्चारती आकंच में परेशान घठित पीडित है और हुमारे यहां का जो सर्टारी कंत्र में भेज़े अज़कारी है खुले आम मैं गलत के रहा हूं तो बताइए आप परश्चार के लामले में एगर राजस्थान के इतियाज के उथा करके देखिए और वर्टमान फष्टियों के उथा करके देखिए तो भवा की खफ्टी पर जितना खफ्टाचार है उत्रारा वाले श्रूतियों को ने वाला में इसका गोबर इठाने वाला ठेट पर सब्सी बेचने वाला नांजां में जाकर के हाद चोड़ के फेर पकड़ने वाला एक नरुम सभाव का देख्थी बहुत बड़ा कातिल है मैं आपको बताने चाहता हूँ वो वेक्ति राज़ी की में क्यों आया है उसका जनम उसकी पैदा इस धरश्चाचार से हुई है और धरश्चाचार के मात्यों जो संपत्ति उसने आजित्ति है उस संपत्ति की तुरश्चा और अपने फर्वार की तुरश्चा के लिए वो राज मिती में आया है उसका जन्ता की खेवा करने से कोई बास्ता ने है